Hello everyone, welcome back to let's learn with me. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UKG क्लास की मैथ वर्कशीट। इससे पहले मैंने इंग्लिश और हिंदी की वर्कशीट शेयर की है। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप देख सकते हैं। बच्चों के सेकेंड टर्म के एग्जाम्स होने वाले हैं, तो ये वर्कशीट्स आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे बच्चों के एग्जाम की प्रिपरेशन कराने में। तो चलिए पेरेंट्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसे आपको पूरा देखना है और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। So our first question is write down the forward counting in the boxes. यहाँ पर हमें जो काउंटिंग दी गई है इनकम्प्लीट है, इसे कंप्लीट करना है। So first one is 151। 151 के आफ्टर आता है 152, then 153, 154 यहाँ पर लिखा हुआ है, 155, 156, 157, 158 और यहाँ पर है 159। इसी तरीके से 69, then 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76। Next is 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189। इस तरीके से आपको बच्चों को काउंटिंग की प्रैक्टिस करानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिलेटेड है आफ्टर, बिफोर और बिटवीन नंबर से। First one is what comes after 121। 121 के आफ्टर कौन सा नंबर आता है? Correct answer is 122। What comes after 90? Answer is 91। What comes before 143? Answer is 142. What comes between 141 and 143? Answer is 142. What comes between 99 and 101? Correct answer is 100. Next question is encircle the smallest number. यहाँ पर हमें कुछ ग्रुप्स दिए गए हैं नंबर्स के। सो इनमें हमें देखना है कि कौन सा स्मॉलेस्ट नंबर है, उसे सर्कल करना है। सो 71 एंड 81, इन दोनों में स्मॉलेस्ट नंबर है 71, तो इसे हम सर्कल कर देंगे। 101 एंड 191 में स्मॉलेस्ट नंबर है 101, इसे सर्कल करेंगे।
65 and 52, इनमें स्मॉलेस्ट नंबर है 52, तो इसे हम सर्कल करेंगे। 99 एंड 152, इनमें स्मॉलेस्ट नंबर है 99। 13 एंड 12 में स्मॉलेस्ट नंबर है 12, इसे सर्कल करेंगे। 73 एंड 44 में स्मॉलेस्ट नंबर है 44, तो इसे हम सर्कल कर देंगे। Next question is write the numbers in words. यहाँ पर हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं, इन्हें हमें लिखना है वर्ड्स में, यानी कि इनके number name लिखने हैं। सो फर्स्ट वन is 51, इसे हम लिखेंगे F I F T Y O N E 1, 51। Next question is fill in by big and small. तो यहाँ पर हमें कुछ ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं, अगर ये ऑब्जेक्ट स्मॉल है तो हम लिखेंगे S M A L L small, और ऑब्जेक्ट बिग है तो लिखेंगे B I G big. So first यहाँ पर सन बना हुआ है, ये स्मॉल है तो यहाँ पर हम लिखेंगे S M A L L small, यहाँ पर हम लिखेंगे बी आई जी बिग। इसके बाद यहाँ पर है स्माइलीज, तो ये वाला स्माइली बिग है, यहाँ पर हम लिखेंगे बी आई जी बिग, और ये स्मॉल है तो यहाँ पर हम लिखेंगे S M A L L small. ये वाला स्मॉल है तो यहाँ पर स्मॉल लिखेंगे, ये फ्लावर बिग है तो यहाँ पर लिखेंगे big. Next question is write the table of 4। यहाँ पर आपको बच्चों को टेबल की प्रैक्टिस भी करानी है, उनके सिलेबस में जितना भी टेबल पढ़ाया गया है उसकी प्रैक्टिस आप जरूर कराएं। जैसे कि यहाँ पर हम लिखेंगे 4 का table, 4 one jar four, four two jar eight, four three jar twelve, four four jar sixteen, four five jar twenty, four six jar twenty four, four seven jar twenty eight, four eight jar thirty two, four nine jar thirty six, four ten jar forty. Next question में हमें यहाँ पर बच्चों को ऐड की प्रैक्टिस करानी है। UKG में बच्चों को अभी सेकेंड टर्म तक 2 डिजिट की प्रैक्टिस करा दी गई है विदाउट कैरी, तो इस तरह से आप भी बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर है 43 प्लस 11, इसे ऐड करेंगे, 3 plus 1 is equal to 4, 4 plus 1 is equal to 5, 5 plus 1 is equal to 6, 2 plus 4 is equal to 6, 3 plus 3 is equal to 6, 3 plus 2 is equal to 5, 4 plus 1 is equal to 5, 5 plus 2 is equal to 7। Add की तरह ही हमें बच्चों को सब्ट्रैक्शन की भी प्रैक्टिस करानी है। जैसे कि यहाँ पर नंबर है 88 माइनस 15, तो यहाँ पर 8 है, 8 से 5 को निकालेंगे तो आएगा 3, 8 से 1 को निकालेंगे तो हो जाएगा 7। इस तरीके से इसका आंसर होगा 73। फिर है 59 माइनस 32, नाइन से टू को माइनस करेंगे तो हो जाएगा सेवन, फाइव से थ्री को माइनस करेंगे तो हो जाएगा two. Sixty four minus twenty one, four से वन को माइनस करेंगे तो हो जाएगा थ्री, सिक्स से टू को माइनस करेंगे तो आएगा four. Seventy four minus thirty two, four से टू को माइनस करेंगे तो आंसर आएगा टू, सेवन से थ्री को माइनस करेंगे तो आंसर आएगा फोर। इस तरीके से आपको बच्चों को ऐड और सब्ट्रैक्शन की भी प्रैक्टिस करानी है। Next question is write in numbers. यहाँ पर हमें नंबर नेम्स दिए गए हैं, इन्हें हमें लिखना है नंबर्स में। जैसे कि फर्स्ट है वन हंड्रेड सिक्सटी फोर, तो यहाँ पर हो जाएगा one six four, one hundred sixty four. इसी तरीके से सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पर लिखेंगे seven five, seventy five. Eighty nine, तो यहाँ पर हो जाएगा eight nine, eighty nine. Twenty seven, तो यहाँ पर लिखेंगे two seven twenty seven. Next question is write Hindi numbers fifty one to sixty. तो यहाँ पर हमें हिंदी नंबर्स की भी प्रैक्टिस बच्चों को करानी है। आप देख लीजिए बच्चों को सिलेबस में कहाँ से कहाँ तक की गिनती सिखाई गई है, उसकी प्रैक्टिस आप कराएं। जैसे कि यहाँ पर है फिफ्टी वन यानी कि इक्यावन से लेकर सिक्सटी यानी कि साठ तक की गिनती बच्चों को लिखनी है। तो यहाँ पर लिखेंगे इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ, साठ। यहाँ पर बच्चों को काउंटिंग लिखनी है, तो बच्चों के सिलेबस में उन्हें जहाँ तक की भी काउंटिंग सिखाई गई है उसकी प्रैक्टिस आप ज़रूर कराएं। जैसे कि यहाँ पर है वन हंड्रेड फिफ्टी वन से लेकर के वन हंड्रेड सेवेंटी तक की काउंटिंग लिखनी है, तो यहाँ पर हो जाएगा one hundred fifty one, one hundred fifty two, one hundred fifty three, one hundred fifty four, one hundred fifty five, one hundred fifty six, one hundred fifty seven, one hundred fifty eight, one hundred fifty nine, one hundred sixty, one hundred sixty one, one hundred sixty two, one hundred sixty three, one hundred sixty four, one hundred sixty five, one hundred sixty six, one hundred sixty seven, one hundred sixty eight, one hundred sixty nine, one hundred seventy. तो ये थी आज की UKG क्लास की मैथ वर्कशीट। होपफुल कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.